दोस्तों, अगर आप एक YouTube क्रिएटर हैं और आप अपनी video में न्यूज़ रिपोर्टिंग, एजुकेशनल या फिर आप किसी चीज़ की आलोचना करते हैं तो ऐसे में आपको कई बार किसी दूसरे पर्सन की वीडियो क्लिप या फिर फ़ोटोज़ को यूज करना पड़ता है, जिससे कि उस वीडियो क्लिप या फिर फ़ोटोज़ का जो ओनर होता है वो आपकी उस वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है, जिससे कि YouTube आपकी उस वीडियो को टेक डाउन कर देता है। और ऐसे में अगर आपके चैनल पर 90 डेज के अंदर तीन कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाती हैं तो आपका चैनल YouTube परमानेंटली टर्मिनेट कर देता है। और वहीं पर अगर आप अपनी वीडियो में disclaimer का यूज करते हैं तो 60% चांस कम हो जाता है कि आपकी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा। और 40% में भी अगर कोई भी बंदा आपकी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है तो वहां पर आपकी वीडियो को YouTube की टीम खुद रिव्यू करती है और उसको लगता है कि अगर ये फेक कॉपीराइट स्ट्राइक है और आपकी वीडियो फेयर यूज पॉलिसी के तहत बनाई गई है तो आपकी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता है। तो अगर आपको भी अपनी वीडियो में सही तरीके से disclaimer का यूज करना है तो इस वीडियो के साथ बने रहिए एंड तक, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि आप अपनी वीडियो के लिए सही तरीके से disclaimer का यूज कैसे कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ऐसे ही YouTube से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो अब चलते हैं अपनी टॉपिक की तरफ। अब दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आपको disclaimer को बनाना पड़ेगा, तो उसके लिए आप कोई सा भी एडिटिंग एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पर काइन मास्टर को यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपल सा मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं इसको ओपन करूँगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आ रहा है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने प्लस का आइकन दिखाई देता है। सिंपल सा आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों, यहाँ पर आपको सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इमेज का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको ब्लैक बैकग्राउंड को चूज कर लेना है। फिर इसके बाद में यहाँ से आपको बैक चले आना है और फिर इसके बाद में आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस तरीके से पीएनजी को डाउनलोड करके रखा हुआ था। सिंपल सा मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसको एडजस्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों इस पीएनजी का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिर इसके बाद में आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है कि कैपिटल लेटर में disclaimer को लिख देना है। दोस्तों मैं यहाँ पे लिख देता हूँ disclaimer और फिर इसके बाद में दोस्तों ओके के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है। फिर इसके बाद में आपको इसके फ़ॉन्ट को चेंज करना है, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आप कोई सा भी फ़ॉन्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर इसके बाद में आपको यहाँ से कट कर देना है और कट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि इसके क्या करना है कि कलर को चेंज कर देना है। तो उसके लिए दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको रेड कलर को चूज कर लेना है। फिर इसके बाद में यहाँ से आपको बैक चले आना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। फिर से आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको पहले से ही disclaimer को लिख कर रख लेना है। दोस्तों मैंने पहले से ही disclaimer को कॉपी करके रखा हुआ था, सिंपल सा मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक कर देता हूँ और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों क्या करना है कि आपको इसके फ़ॉन्ट को चेंज करना है ताकि और भी स्टाइलिश लगे। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको अपने फ़ॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में आपको ओके के बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि अगर आपको इसके बैकग्राउंड में म्यूजिक को ऐड करना है तो उसके लिए आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फोल्डर का ऑप्शन दिखाई देता है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कोई सा भी म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों मैं फिर से आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि फाइनली आपको किस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आपने देखा कि जो हमारा disclaimer है वो पूरी तरीके से तैयार हो गया है। अब आपको इसको एक्सपोर्ट करना है तो उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर 720p पे क्लिक कर देना है और इसके बाद में सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो हमारा disclaimer है वो पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि अगर आप अपने किसी भी video में इस disclaimer को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस disclaimer को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में आप अपने video को सिलेक्ट कर लेना है और फिर इसके बाद में जो आपका disclaimer है वो पूरी तरीके से सेट हो जाएगा। तो फाइनली दोस्तों आज की इस video में मैं आपको disclaimer को बनाने का तरीका और उसको यूज करने का तरीका बताया हूँ। और अगर आपको डिस्क्रिप्शन में अच्छी तरीके से disclaimer को यूज़ करना है तो उस video का लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आपकी बहुत ही हेल्प हो जाएगी। और अगर आपको video पसंद आई होगी तो इस video को अभी लाइक कर देना, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना कि ये video कैसी लगी और अगली किस टॉपिक पर चाहिए। और अगर आप ऐसे ही YouTube से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक के video देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय बाय।